फूलों में सिर्फ सुंदरे नहीं होता बल्कि एक फूल धेल सारे प्राकृतिक तत्वों से भरे होते हैं जो शरीर के लिए फाइदे मंद होते हैं हर सिंगार के एक खुबसूरत बहतीन खुश्वू से भरे फूल आपने भी देखे होंगे मगर आप जानते हैं कि ये फूल कई रोगों और परिशानियों में काम आ सकते हैं हर सिंगार का केवल फूल ही नहीं बल्कि इसकी पत्यां और जड़ भी बहुत फाइदे मंद है आयूरेट में इन्हें कई बड़ी बिमारियों का इलाज बताया गया है तो इसलिए आज हम आपको हर सिंगार से जुड़े फाइदे बताने जा रहे हैं हर सिंगार के चाय बनाने के लिए इसकी दो पत्यां और एक फूल के साथ तुलसी के कुछ पत्यां लीचे और इन्हें एक गलास पानी में उबालें जब ये अच्छी तरह से उबल जाएं तो इसे च्छान कर गुन गुना या ठंडा करके पी लें आप चाहें तो स्वाद किरेश शहद या मिश्टी जाल सकते हैं ऐसा करके आपको खांसी में आराम मिलेगा शरीर के बाहरे सूजन को हम कई तरीकों से ठीक कर सकते हैं लेकिन भीतरी सूजन कई बार बहुत खतरनाक हो सकती है हर शिंगार के फूल सूजन को दूर करने में मदद करते हैं क्योंकि इनमें एंटी फ्लेमेंटरी गुन होते हैं इसके लिए आकू सब्ता में दो बार हर शिंगार के पत्तों का काड़ा पीना चाहिए इसे शरील की रोग प्रती रोदक शमता बढ़ती है और शरील में होने वाले किसी भी प्रकार का संक्रमन समाप्त हो जाता है इसके लावा ये सूजन को अंदरी अंदर खत्म करता है अर्थराइटिस एक गंभीर समस्या है जिसके कारण जोडों में दर्द और सूजन आ जाती है इसके कारण रोज मरा के कामों में परशानी आती है जोलो की दर्द की समस्या से बचने के लिए आप हर सिंगार का प्रयोग कर सकते हैं हर सिंगार के पांच पत्तों को पीस कर पेश्ट बना लें इस पेश्ट को एक गलास पानी में मिला का धीमी आज पर पकाएं जब पानी आधा रह जाए तब इसे पीने लायक ठंडा करके पीएं इस काले का सेवन सुभा खाली पेट करें इससे वर्षो पुराने अर्थराइटिस के दर्द में भी निश्यत रूप से लाब मिलेगा पाइल स्यानी बावसीर के लिए हर सिंगार के बीच रामवान और सद्धी के तरह काम करते हैं इसके एक बीच का सेवन प्रतिदिन करने से बावसीर ठीक हो जाता है या हर सिंगार के बीच दस ग्राम तथा काली मिर्ज तीन ग्राम को मिला कर पीच लें और चेने के बराबर आकार की गोलियां बनाकर रखें रोजाना एक ये गोली गुनगुने जल के साथ सुभा शाम खाने से बावासीर ठीक होती है यदि गुदाद्वार में सूजन या मस्ती की समस्ता है तो हर सिंगार के बीजों का लेप लगाकर गुदे पर लगाने से लाब मिलता है दोग का पानी में हर सिंगार के बान से छे पत्तों को छोड़ा छोड़ा करके डाल कर इसे धीमी आज़वार पका लें और फिर इसे शाम को भोजन करने के बाद पीए ऐसा करने से सैटी का रोग जड़ से मिठ जाता है तो देखा आपने जितना खुबसूरत हर सिंगार का फूल है उतना ही खुबसूरत उतना ही फायरिमंद ये फूल है